नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, दूध के साथ बस ये पाँच रुपए की चीज़ मिलाकर पीजिए, सेहत देखकर लोग दंग रह जाएंगे। ये है आज का हमारा टॉपिक। आज हम आपको दूध के साथ गुड़ के फ़ायदों के बारे में बताएंगे, जो बिल्कुल सस्ती और गुण के मामले में किसी प्रोटीन पाउडर से कम नहीं होती है। बता दें, यदि आप इसे ठंडे के समय में दूध के साथ गुड़ मिलाकर पीते हैं तो आपको इससे हैरत अंगेज़ फ़ायदे नज़र आने लगेंगे। यदि आपको सेहत बनाए रखनी है और मीठा भी खाने का शौक़ है तो ऐसे में आप दूध के साथ गुड़ का सेवन कीजिए। बहुत अनुसंधान के बाद विशेषज्ञ इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हर व्यक्ति को रोज़ाना इसका सेवन करना चाहिए, जो आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होता है। आयुर्वेद का मानना है कि गुड़ में मौजूद तत्व शरीर के एसिड को ख़त्म करते हैं। इसके विपरीत चीनी के सेवन से एसिड की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे हमारे शरीर में रोग पैदा होते हैं। वैद्य की सलाह के अनुसार निरोगी काया और दीर्घायु के लिए भोजन के बाद नियमित रूप से 20 ग्राम गुड़ या फिर सुबह और रात को दूध के साथ गुड़ का सेवन करना चाहिए। प्राचीन समय से ही गुड़ को स्वास्थ्य के लिए अमृत माना जाता है, जबकि चीनी को सफ़ेद जहर माना जाता है। गुड़ खाने से हमारे शरीर की पाचन क्रिया में सुधार आता है, जबकि चीनी एसिड पैदा करती है, जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक होता है। आयुर्वेद में किए गए अध्ययन से पता चला है कि गुड़ के मुकाबले चीनी को पचने में पाँच गुना ज़्यादा ऊर्जा खर्च होती है। यदि गुड़ को पचने में 100 कैलोरी ऊर्जा लगती है तो चीनी को पचाने में 500 कैलोरी ऊर्जा खर्च करनी पड़ती है आपको। तो आइए जानते हैं दूध और गुड़ के फायदे के बारे में। पाचन तंत्र को ठीक करता है। गुड़ या प्राकृतिक शक्कर खाने से खून साफ होता है। रोज खाना खाने के बाद गुड़ खाने से पेट में ठंडक मिलती है और गैस नहीं बनती है। दूध के साथ गुड़ खाने से पाचन तंत्र हेल्दी रहता है, इम्यूनिटी पावर बढ़ता है। जी हाँ, यदि आप अपने काम से बहुत ज़्यादा थक जाते हैं तो ये पेय आपके लिए किसी अमृत से कम नहीं है। बता दें, दूध के साथ गुड़ में विटामिन, ग्लूकोज और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हमें बीमारियों से भी लड़ने में मदद करता है। लौह तत्व से भरपूर। जी हाँ, गुड़ या प्राकृतिक शक्कर में खून के लिए ज़रूरी लौह तत्व भरपूर मात्रा में होता है, अतः इसे अनीमिया के मरीजों को खाना चाहिए। दूध के साथ गुड़ खाने से अनीमिया से छुटकारा मिलता है। खून की सफाई और त्वचा को जवां बनाए रखता है। जी हाँ, यदि हम गर्म दूध के साथ गुड़ का सेवन करते हैं तो इससे हमारा ब्लड साफ होता है, जिससे हमारी स्किन साफ और चमकने लगती है। त्वचा के लिए ये बहुत ही गुणकारी होता है। गुड़ खाने से खून के बुरे तत्व साफ हो जाते हैं, जिससे त्वचा में निखार आता है और कील मुहासों की समस्या भी दूर रहती है आपसे। सर्दी, खांसी और जुकाम को भी ये ठीक करता है। ठंड के मौसम में यदि हम गर्म दूध के साथ गुड़ का सेवन करते हैं तो इससे हमारा शरीर गर्म रहता है, जिसके कारण हमें ठंड में होने वाली तकलीफ, सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी तकलीफें नहीं होती हैं। इसके अलावा स्त्रियों को मासिक धर्म में दर्द जो होता है उससे राहत मिलती है। जिन महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान दर्द रहता हो उन्हें गुड़ खाना चाहिए, इससे पेट को आराम मिलता है और दर्द में राहत मिलती है। जी हाँ, तो देखा आप सभी ने कि दूध और गुड़ को खाने के कितने बेमिसाल फायदे हैं। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।